नमस्ते, मैं हूं आपका दोस्त Gamer Sky और मैं आप सबका स्वागत करता हूं मेरे इस वॉक थ्रू में जिसका नाम है पोकेमॉन जिया वर्जन 3.2। पिछली बार हम लोग यहाँ Telmurk City की तरफ आ चुके थे और Telmurk City कम्प्लीटली एक्सप्लोर किया था और the mighty माइटियानास को हरा कर इस सिटी को उनसे फ्री किया था। आज हम जिम को चैलेंज करेंगे, देखते हैं क्या चैलेंजेस आते। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, आप लोगों ने कमेंट किया था कि एक गूमी पकड़ लो टेलमर्क स्वैम्प के इधर, वो आपको मिल जाएगा। टू बी ऑनेस्ट, ये वीडियो रिकॉर्ड करने से 10 मिनट पहले तक वो पैच ऑफ ग्रास में बहुत ढूंढ रहा था गुमी को, मगर बहुत बार सिर्फ ग्रास टाइप पोकेमोन आ रहे थे। अब Oddish, Gloom, Bellsprout, Weepinbell, Ferroseed, तो शायद गुमी का एनकाउंटर परसेंटेज कम रहेगा, तो कोई प्रॉब्लम नहीं। ये वीडियो होने के बाद मैं उसको ऑफ स्क्रीन पकड़ लूँगा और फिर अगले एपिसोड में टीम में ऐड कर दूँगा। फिलहाल के लिए तो हम यही अपनी नॉर्मल टीम के साथ जाते हैं। तो आज का हमारा सवाल है आपका favourite non legendary dragon type Pokemon, और मेरा फेवरेट है वन एंड ओनली सैलेमेंस। अगर आपका कोई और है तो कमेंट करके बता दो। अगर सैलेमेंस है तो वीडियो पे एक लाइक कर दो। Telmurk City Pokemon gym leader Sid, still water is the most dangerous. Maybe water type gym leader. Welcome to the Telmurk City Pokemon gym. You should better brace yourself because this is a poison type gym. Not only that, but it takes place in well, a sewer. Good thing you have that gas mask, eh? Okay. तो सर्फ तो यूज़ करना पड़ेगा हम लोग को आगे बढ़ने से पहले। Are you grossed out? Yes. चलिए कोई बात नहीं। ओह, Garbodor right from the start. हम जाएंगे फ्लेम व्हील के साथ। स्कंटैंक पॉइजन और डार्क टाइप है। फ्लेम व्हील में जा रहे हैं सब लोग तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। या मैं आपको लेवल अप्स दिखा दूं। Infernape 55, Staraptor 49, Nidoking 52, Zebstrika 47, Vaporeon 45 और वीनसॉर 48। किसने तो मुझे सवाल पूछा था कि स्टारैप्टर ब्रेव बर्ड कब सीखता है, मुझे याद नहीं किसने पूछा था, I think 2 या 3 एपिसोड के पहले। तो 49 लेवल पे स्टारैप्टर ब्रेव बर्ड सीखता है। पावर है 120, एक्यूरेसी है 100। ओके, तो यहाँ पे जाना पड़ेगा, इनडायरेक्टली सबको हराना पड़ेगा, अदरवाइज जिम लीडर की तरफ जाने का रास्ता आसान नहीं है। ओह, ये पार्टली फाइटिंग टाइप है तो एक्रोबैटिक्स ठीक रहेगा। टॉक्सिक रोक, ठीक है, एक और एक्रोबैटिक्स के साथ जाऊंगा।
ठीक है। ओ, यहाँ से तो ब्लॉक्ड है एरिया, यहाँ पे देख लेता हूँ। और यहाँ पे भी ब्लॉक है एरिया, ठीक है। चैलेंज तो कर देते हैं कम से कम। मक यूज़ कर रही है, मैं जाऊँगा फ्लेम व्हील के साथ और डिसेबल, कोई प्रॉब्लम नहीं। एक्रोबैटिक्स ख़त्म कर दूंगा एक्रोबैटिक्स से। और एक और ट्रेनर को हरा दिया। सैटरडे से लेकर ट्यूसडे तक वीडियो शायद नहीं आ सकते क्योंकि मेरी मेन जो एग्ज़ाम है मेरी पोस्ट ग्रेजुएशन की वो चालू हो रही है उस दिन से। तो आइदर मेरा रिकॉर्डिंग और एडिटिंग कंप्लीट हुआ तो मैं लेट्स गो लूगिया के वीडियोस डाल दूंगा, दो या तीन पार्ट बाकी है सिर्फ उसके। अदरवाइज़ वो दो तीन दिन वीडियोस नहीं आएंगे क्योंकि मुझे एग्ज़ाम के ऊपर फोकस करना है। तब तक आप एंजॉय कर सकते हैं जिया। ओके, वैसे तो यहाँ पे कुछ नहीं। ओके, इतना घूम के आने का था इधर। विपिन बेल, फ्लेम व्हील, ठीक है। हमारा इन्फर्ने भी पूरा जिम जीत लेगा शायद, श्योर नहीं हूँ मैं। विक्ट्री बेल भी गया। ओके, कुछ तो अनलॉक किया, कुछ तो लॉक किया मैंने। ओके, इधर अनलॉक हो गया एरिया। और इधर एक निंजा क्या यूज़ करेगा, अरियाडोस। ओके, अरियाडोस के लिए फ्लेम व्हील, ठीक है। शैडो स्निक फास्ट है हमसे। शैडो से शैडो स्निक एक क्विक अटैक जैसा है, क्विक अटैक अक्वा जेट। कितना भी आपका पोकेमॉन स्लो हो वो पहले स्ट्राइक करता है। क्विल फिश है नेक्स्ट, पॉइजन पॉइंट उसकी एबिलिटी हो सकती है, तो स्विच आउट करूँगा मैं जबस्ट्रिका के साथ। वेपोरियन 46 पे जा चुकी है। आई होप, जी हाँ, ये अनलॉक हो गया एरिया। शायद यही से जिम लीडर है, ये रहा जिम लीडर। यहाँ से तो कुछ एरिया है नहीं, यहाँ से भी कुछ नहीं, यहाँ से भी कुछ नहीं, ठीक है। So you are the hot shot taking the law into your own hands. I like your style kid, but you know crime round these parts doesn't disappear overnight. Take it from me, Telmurk's very own Arbok man. Between you and me, my name is actually Sid. It doesn't have a heroic ring to it though, hence the alias. As for the mask, well, it helps when you work from a sewer. Let me show you how real justice feels. तो चलिए आज हम चैलेंज करेंगे एक आरबॉक मैन को, Telmurk City Gym Leader Sid, उसके चार पोकेमॉन। पहला है ऑफ कोर्स आरबॉक, इसलिए तो वो आरबॉक मैन है।
हम जाएंगे फ्लेम व्हील के साथ। ग्लेयर मुझे डाउट था ही, पैरालाइज करने की कोशिश होगी। हमारे पास पैरालाइज हिल है। सिड भी हाइपर पोशन यूज़ कर रहा है। मड बॉम्ब इफेक्टिव। दो फ्लेम व्हील में आर बॉक तो गया। नेक्स्ट है नीडो किंग। नीडो किंग के लिए वेपोरियन इज़ द बेस्ट चॉइस और हम डायरेक्टली सर्फ के साथ जाएंगे। ओ स्टडी एबिलिटी नहीं, अच्छी बात। नेक्स्ट है वीनसौर। आज हम ब्रेव बर्ड ट्राई करेंगे फिर स्टारैप्टर का। मे बी मेगा एवोल्यूशन रहेगा फिर भी मैं, हाँ मेगा एवोल्यूशन है ही वीनसौराइट। फिर भी मैं जाऊंगा ब्रेव बर्ड। तो ये क्या ग्लिच हुआ क्या? हाँ अरे ग्लिच हुआ, रुको ज़रा दो मिनट। तो मैं वापस आ चुका हूँ। अब मैं शायद ब्रेव बर्ड इस्तेमाल ना करूँ, मगर फिर भी मैं बहुत ज़िद्दी लड़का हूँ तो मैं वापस ब्रेव बर्ड के साथ जाना चाहूँगा। तो एक ग्लिच होगा तो वापस हमारा गेम फ्रीज होगा, अदरवाइज़ जी हाँ ब्रेव बर्ड का कुछ तो ग्लिच है, तो मैं आपको बता दूँ प्लीज़ ब्रेव बर्ड इस्तेमाल ना करें। तो मिलता हूँ मैं फिर से इसी स्पॉट पर। तो मैं अभी फिर से आ चुका हूँ, देखते हैं अभी सचमुच ग्लिच है कि नहीं। अभी तो मैंने इन्फर्नेप को यूज़ किया है और मैं जाऊँगा फ्लेम व्हील के साथ। अगर ग्लिच रहेगा तो फ्लेम व्हील का भी ग्लिच होगा। चलो फ्लेम व्हील का तो ग्लिच हुआ नहीं, इसका मतलब ये कंफर्म है कि ब्रेव बर्ड का कुछ ना कुछ तो ग्लिच है। आइदर ओपन का पोकेमॉन मेगा इवॉल्व होता है तो ग्लिच है, या फिर बाय डिफ़ॉल्ट कुछ तो ग्लिच है। तो ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं, हम इससे आगे ब्रेव बर्ड का इस्तेमाल नहीं करेंगे बैटल में। वैसे भी मैं ऑफ स्क्रीन ट्राई करूँगा ब्रेव बर्ड एक बार यूज़ करके, अगर फिर से हैंग हुआ मेरा वैसा ही तो मैं समझ जाऊँगा कुछ ना कुछ तो प्रॉब्लम है। ट्रैपियन तो गया और हम लोगों ने सिड को हरा दिया। The heroic display, take this. Pollution badge मिला हम लोग को सिड की तरफ से। It seems my filtration was effective. You are pure trainer, so take this. Oh, TM36 Sludge Bomb रहेगा। That is TM36. It is Sludge Bomb, a powerful poison type move. It sures to assist you in your crime fighting exploits. Rise up from the gutter sky, you won. Thank you very much. तो जीत तो गए हम लोग, वापस जाएंगे जहाँ से आए थे।
ओ रुको जरा एक minute. Listen punk, this information is important. Stop fooling around. Oh Sky, perfect timing, come help me out. This Mightyena dude here, he says he has valuable information about, about the new elders, but he refuses to talk. Wait, did he say Sky? You are the kid that took down Akuto. Please, don't hurt me. I shall tell you everything I know. I overheard them new Oldens or whatever talking about Registeel. Says they headed to some cave north of the city to awaken it. Things they said it was the Friar Ruins, or wait, no, Fairy Ruins. Yeah, that was it. Anyways, they was rambling about some new world order stuff. Then some dude in silver like the big boss appeared. He said a few things and then they all left in a big hurry. He looked real intimidating, like. If I was you, I wouldn't go chasing after him. And that's all I know, I swear. You didn't hear it from me, though. Last thing I need are some big-time criminals going after me. I probably said too much as it is. I'm out of here. Whoa, whoa, just happened. You took Akuto down? That's awesome, Sky. You continue to surprise me. Now, what was it that guy said? Fairy ruins, right? I saw that on my town map. It's north of here, so we just go through the underground path. I shall meet you there. Don't take off forever, all right? Okay. थोड़ा बहुत अभी ट्रिकी हो रहा है मिशन। वो you manage to take Sid down? That's impressive. You also seriously stink of the sewers. तो अभी हम जाएंगे पहले पोकेमॉन सेंटर हील करने के लिए और फिर वो अंडरग्राउंड पाथ की तरफ बढ़ेंगे। हील कर लेते एक बार, थैंक यू। चलो फिर अंडरग्राउंड पाथ यही से है, ये रहा अंडरग्राउंड पाथ। अरे वाह, कोई नहीं अंडरग्राउंड पाथ में, अच्छी बात है, बैटल्स बैटल्स नहीं है कुछ। ओ ओ do excuse me child. Wait, we have met before. You are Charles Aid, correct? Say, you are not the same trainer we who helped Belly at Sabulo. Oh, you are astounding. Charles has recruited quite the prodigy. I knew those new elders were up to no good. Now I must dash, but if you are headed past here, you shall need this. It's HM05 Rock Climb. Oh, HM05? Rock Climb lets you scale the rocky walls in Telmurk outskirts. It's a pleasure meeting you again. Oh, this is embarrassing. I'm afraid I have forgotten your name. What was it? Ah, Sky, of course. A wonderful name indeed. Very well. Good luck on your journey, Sky. Thank you for the rock climb, to be honest, क्योंकि अभी हम पहले जाएंगे और रॉक क्लाइंब के एरियाज एक्सप्लोर कर लेंगे। और कौन कौन सीखता है रॉक क्लाइंब? वीनसौर को सिखाते।
डबल एज से अच्छा रॉक क्लाइम है, क्योंकि डबल एज में रिकॉयल डैमेज है जो यहाँ पे नहीं होगा। ठीक है, Telmurk outskirts, underground path leads to Telmurk city. Okay, यहाँ पे जरा एक रिपेल यूज़ करके मैं देख लेता हूँ कुछ है क्या। तो हम फिर से पीछे जाएंगे, वो तो हम फ्लाई करके भी जा सकते हैं। हाँ, ओहो, मेगा स्टोन, Pidgeotite. Pidgeotite का लोकेशन Telmurk Outskirts के इधर है। फिर ओ फ्लाई सिखाया नहीं क्या मैंने अब तक? टीएम फ्लाई, हाँ ब्रेव बर्ड निकाल देते अभी। ओके चलो फिर फ्लाई यूज़ करते, सिलांटो टाउन में तरफ बढ़ते वापस, और यहीं से देखेंगे अभी कोई रॉक क्लाइंब एरियाज है नहीं है, पता चल जाएगा। जी हाँ, ये रहा पहला rock climb area, T M thirty seven iron head, और एक मून स्टोन भी मिला एज अ हिडन आइटम। और ये सर्फ एरिया भी हिडन था, ठीक है। तो इसलिए मैं पहले आया ये एक्सप्लोरेशन करने के लिए, जो कि शायद मेरा अच्छा डिसीजन है। यहाँ पे तो बाद में आना होगा, फिलहाल रिपेल्स यूज़ नहीं करूँगा, सिटी में हूँ। खैर आपको ये बोरिंग लगेगा कि अभी क्या एक्सप्लोरेशन कर रहा है, अगर अभी कर लूँगा तो अच्छी बात है, बाद में टाइम वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं, तो बाद में ढूंढते फिरेंगे कहाँ कहाँ पर है रॉक क्लाइंब एरियाज। ये देखो एक और रॉक क्लाइंब एरिया, ओ टॉक्सिक ऑर्ब मिला यहाँ पर, ठीक है। सब जगह पे मतलब पोकेमॉन नहीं होते, ठीक है। जितना हो सकता है उतना आज एक्सप्लोर करके लेंगे हम रॉक क्लाइंब एरियाज। आर्चन टनल में हो सकता है क्या, मालूम नहीं मुझे, देख लेते हैं चलो, शायद हो भी सकता है शायद नहीं भी। अभी तो रॉक स्मैश भी है हमारे पास, पहले सर्फ का देख लेते हैं। हाँ नहीं, यहाँ पे तो कुछ नहीं। रॉक स्मैश का एरिया देख लेते हैं अभी, यहाँ पे तो कुछ नहीं। ये शायद आर्चन, हाँ आर्चन टाउन में आता है ये एरिया, ठीक है।
तीन ब्लू शार्ड मिले, ठीक है। वैसे तो कुछ नहीं यहाँ पर, यहाँ पे भी कुछ नहीं। वो तो सीढ़ी वो हमें केव की तरफ लेके जाती है, जो कि हमें शायद क्लफेरी की तरफ लेके गई थी पिछली बार। फिर भी मैं आपको एक बार दिखा देता हूँ कि यहाँ पे कोई रॉक क्लाइंब एरिया है नहीं। ये रहा, कोई भी रॉक क्लाइंब एरिया यहाँ पर नहीं। ओके, यहाँ पे भी कोई रॉक क्लाइंब एरिया नहीं। सेरोस विलेज में आ चुके हैं, यहाँ पर है रॉक क्लाइंब एरिया। हमें मिला है असल्ट वेस्ट, ठीक है। वो नए एरिया में हम बाद में जाएंगे, नए आर्चेंट टनल में। पहले हम और देख लेते हैं सेरोस पाथ। जितना होगा उतना आज अच्छा है, बाद में टाइम पास करने की ज़रूरत नहीं। ये एक है रॉक क्लाइंब, जो कि एक तरीके का शॉर्टकट। ओके, तो इतना ही है यहाँ पर। वेस्ट फॉरेस्ट में कुछ है तो नहीं रॉक क्लाइंब करने लायक, कट एरियाज ही है उधर सब कुछ। जी हाँ, रिपेल तो यूज़ करूँगा मैं। एरोस रोड यहाँ पे देख लेते हैं किधर है क्या रॉक क्लाइंब एरिया। ये, ये मुझे कहीं से तो कनेक्टेड लगता है। रुको जरा, वो सर्फ यूज़ करके जाता हूँ मैं। नहीं, किधर से तो वो कनेक्टेड एरिया। जी हाँ, yellow shard mister's house. I will teach Pokemon moves for yellow shard. देखते हैं ये क्या क्या सिखाता है। Psy wave, mega kick, mega punch, ice punch, fire punch, thunder giga drain, thrash, swords arm, boom burst. अच्छे मूव सिखाता है। फिलहाल तो कुछ नहीं, सॉरी। ईथर मिला एक हिडन आइटम और T M twenty flash cannon, सब स्टील टाइप टी एम मिल रहा है, ठीक है, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। टी एम टी एम है। यहाँ पे शायद हिडन ग्रोटो था, हाँ ओके ओके। एरोस सिटी आ चुके हैं।
यहाँ पर भी एक है मेगा स्टोन का लोकेशन, Sharpedonite. ठीक है, सी में तो नहीं होगा किधर भी रॉक क्लाइंब एरिया। ओ यहाँ पर है क्या? नहीं, तो टाइम वेस्ट करने की ज़रूरत नहीं। यहाँ पे चेक करते हैं, डायरेक्टली आगे बढ़ते हैं आर्चन हिल्स। यहाँ पर भी कुछ नहीं। हाँ ये रहा, हमने तो हिडन ग्रोटो तो एक्सप्लोर किया था। ओ एक और पोकेमॉन है, something unseeable in the way. Okay Kecleon, okay fight तो नहीं करूँगा मैं, वेपोरियन के साथ जाऊँगा, पकड़ना है तो। सर्फ, देखते कितना डैमेज देता हूँ। ओके अल्ट्रा बॉल है अभी मेरे पास, मैंने परचेस कर लिए थे अल्ट्रा बॉल, ज़्यादा इजी होंगे वो पकड़ना। केकलियन को पकड़ लिया, कलर स्वैप पोकेमॉन गया अभी वो वहाँ से। ओके बाकी तो कुछ नहीं यहाँ पर, तो चलो फ्लाई करके जाएंगे सेरोस विलेज, और वो हील करके पिछले वाला जो आर्चन टनल है वो अभी लेंगे हम रॉक क्लाइंबिंग के लिए। पर आज के लिए यहीं पे रुकते। तो आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो में मेरे साथ जुड़ने के लिए। अगली बार हम यहीं से कंटिन्यू करेंगे और बचे हुए रॉक क्लाइंब एरियाज एक्सप्लोर कर लेंगे और फिर रजिस्टिल के रुइंस की तरफ जाएंगे। अगर आपके पास कोई भी सुझाव है इस गेम से रिलेटेड तो मुझे कमेंट करके बता देना। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो पे एक लाइक कर देना। नए हो मेरे चैनल पर, अगर कंटेंट अच्छा लग रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मिलता हूँ आपसे अगले एपिसोड में, तब तक के लिए अलविदा।